बिस्मिल्ला रख्माल रख्म स्टुदेंट साज हम करेंगे वॉल्यूम एन सर्फिस अर्फिस अर्या ओफ गोंज दी टू से एक्सर्साइस 12 भी पेज है 337 फ्टेशन नंबर 17 करेंगी फ्टेशन में कहरें कि एस अलेड इस मेड़ अप अफ तो इडेन्टिकल कोंज इच विड़ बेस डियमेटर ऑफ 14 सेंटिमेटर और स्लांट हाइट ऑफ 15 सेंटिमेटर फाइंड पारफ फर्स में कहरें तो टोटल सर्फिस अरिया और सेकिंड में कहरें दो वॉल्यूम ऑफ दा सॉलिड तो स्टुदेंट सब से पहले हम सलूशन में लिखेंगे गिवन ग्राइयमेटर 14 सेंटिमेटर है स्लांट हाइट 15 सेंटिमेटर है रेडियस 7 सेंटिमेटर है तुरीडिंट पर हम से पहले हम इसका total surface area of cone निकालेंगे surface area of the cone फार्मूला है pi r l क्योंके दो cones है तो मैंने यहाँ पे two bracket के बहर लिख लिया 2 and pi values 3.14 radius is 7 and slant height l is 15 cm when you put into the calculator you'll get 659.4 cm square ठीक है students अब next में students मैंने volume find करना है तो volume के लिए मेरे पास height का find होना जरूरी है क्योंके slant height आपके पास 15 cm है जो कि मैंने कहा था कि यह hypotenuse consider होती है और radius आपके पास 7 cm तो सुझे मैंने यहाँ पे right angle triangle बना लिया है hypotenuse 15 है base आपके पास 7 है pythagoras यूज किया h square equal to p square plus b square h की value 15 square है perpendicular आपके पास unknown है और base आपके पास 7 है square लगा लिया मैंने p square find करने तो 7 square को left पर ले गया और apply square root on both sides so यहाँ पे आपके पास आएगा 176 under the root apply square root so we'll get perpendicular will be equal to 13.26 now I need to find volume of the solid so I put the volume of the solid क्योंके students आपके पास 2 cones हैं तो इनका volume भी 2 times आएगा ठीक है students तो मैंने यहाँ पे volume bracket के बाहर 2 लगा लिया 1 by 3 pi r square into h 2 and 1 by 3 will come as it is pi values 3.14 radius is 7 square and height we have found 13.26 when you will put into the calculator you will get 1360.12 centimeter cube that's it students I can't quit 1.15 I can't wait 1.15 12.15 11.15